आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कुछ सस्ते CPU and GPU combos के बार में budget series में जो लोग कम price के अंदर CPU and GPU combination ढूंड रहे हैं उनके लिए कौन से CPU को किस GPU के साथ pair करना ठीक रहेगा यह मैं आपको आज बताने वाला हूँ तो वीडियो में जो हो एंड तक बने रही है कि मैं आपको बताने वाला हूँ आपके CPU के लिए एक बहुत ही प्यारा graphics card जो आपको देगा best price to performance ratio लेकिन वीडियो शुरू करने से वेले मैं तुमको दिखाना चाहूँगा अपने sponsor का यह प्यारा सा छोटा सा एड जो कि आता है Ant Audio की तरफ से Ant Audio के जो है यह earphones जो आपको दिख रहे हैं TWS700 यह है fully wireless bluetooth control touch sensitive जिनको कि आप touch अपने fingers के touch से control कर सकते हो एक बार tap करने पी earphone पे play pause अलग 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 ताइप से के अंदर आते हैं जो कि तुम्हें दिखी रहा है काफी आज कर ट्रेंड में चल रहे हैं इस टाइप की case यह उसके अंदर डलने मारे earphones तो तुम Ant Audio के यह earphones ले सकते हो या consider कर सकते हो buy करने का description में इनकी website का link दिया रहेगा अगर खरीदना चाहो तो खरीद सकते हो बर तह ह वीडियो में आगे तो बात करते हैं सबसे सस्ते CPU की सबसे सस्ता अभी आज के टाइम में क्या सबसे सस्ता है i3-9100F जो कि Intel की दरफ से आता है AMD ने Ryzen 3 नाम से कोई CPU ने निकाला है जिसके अंदर तुम्हें i3-9100F को वो competition नहीं है उनके पास APUs हैं बट एक dedicated CPU नहीं है हला की बीच में rumors आ रहे थी कि AMD 2300X नाम से एक CPU निकाल सकता है लेकिन पता नहीं वो कितना सच होगा कितना नहीं rumors हैं क्योंकि वो एक OEM पार था AMD उसको जो कि एक अच्छासा mainstream पार बना के बेचेगा नहीं बेचेगा वो AMD के उपर है बट अभी के लिए जब मैं ये वीडियो बन अगर तुमारा बजेट कम है तो RX 570 थोड़ा जादा है तो 1650 Super not 1650 1050 Ti भी नहीं 570 ये फिर 1650 Super इन दो ग्राफिक्स काड़ों आप पेयर कर सकते हो अगर तुमारा बजेट कम है तो देन 11-10,000 के अंदर तुम्हें 570 मिल जाएगा second hand लोगे तो और सस्ता मिल जाएगा अगर तुमारा बजेट जादा है एंवीडिया की तरफ जाना चाहत है तो 1650 Super की तरफ जाओ 1050 Ti मत लो क्योंकि 570 जो हो तुमारा 1050 Ti से पावरफुल है 570 जो हो तुमारा 1650 से भी जादा पावरफुल है अगर तुम्हें सबसे पावरफुल काड चीह सस्ते में 570 की तरफ लो अच्छा आपको जो हो परफॉर्मिस देखने को मिल जागा 1650 Super और अच्छे परफॉर्मिस आपको देदेगा जादा गेम्स को आप अल्टर सेटिंग्स के खेल पावगे एजली 60 FPS अचीव कर पावगे अगर आप स्ट्रेमिंग करने का सोच रहे हो GPU एंकोडिंग के मैं रिकमेंड ने करूँगा आपको किया आप लो बात करते हैं थोड़े और उपर लेवल के बंदों की आप फॉर एप्यू की तरफ मूव करना चाहते हो दिन APU मैं आपको सिर्फ मैं एक APU सेजेस्ट करूँगा 2400G वो APU है जो की आपको एक sweet spot प्रोवाइड करता है आप लेने को 3400G भी ले सकते हो उसके अंदर आपको PBO मिलेगा उसके अंदर शयाद आपको upgraded cooler मिलेगा बट अगेन उसकी फिर price भी जादा है और सिर्फ मैं raw performance की बात करूँ तो 2400G से इतना आगे नहीं यह raw performance में वर्थ इट नहीं है लेना ठीक है और अगर आप 2200G की तरफ जा 3200G 3400G वही लोग ले जो नया ले रहे है एकदम मतलब अगर वो उनका वज़र जा रहा है उतना आगे तो क्योंकि 3200G 3400G performance में एकदम कुछ एकदम incredible उना नहीं किया है ठीक है थोड़े बहुत एक दो गिने चुने fps आपको जादा मिल जाएंगे बट स्टिल ठीक है मैं recommend कर करो और यह जो भी APU आप लोगे न APU के साथ भी आप 1650 Super and RX 570 जैसा कार्ड future में pair कर सकते हो अगर आप future में अपग्रेड करने का सोच रहे हो या फिर आप अभी PC APU पे चला रहे हो और बाद में क्या पता कुछ months बाद अप अपग्रेड करने का सोच हो तो उस condition में भी आप इसके साथ भी 570 या 1650 Super जैसे कार्ड लगा सकते हो लगाने को आप 1630 के कार्ड भी लगा सकते हो बट क्यूंकि आप जिस बजट के अंदर आप PC बिल्ड कर रहो मुझे लगता है कि आप शायद इसी 1650 Super या फिर 570 के तरफ ही जादा मुडोगे या फिर उसके साथ ज्यादा जोगोगे या फिर उसके तरफ जादा जाओगे बात करते हैं थोड़े और अच्छे प्राइस पॉइंट की तो सबसे अच्छा प्राइस पॉइंट पर आपको CPU देखने को मिलता है वो मिलता है आपको Ryzen 5 3600 मैं आपको i5 9400F नहीं बोलूँगा आप चाहो तो Ryzen 5 3500 ले सक करता है क्योंकि future games में तुम खुद देख लेना अभी कुछ महीने रुख जाओ जैसी तुम्हारे console launch होंगे न जैसी तुम्हारे console launch होंगे जैसी तुम्हारे नए-नए games आने शुरू होंगे न उसके बाद तो मेरे यह वीडियो याद आएगी जब मैं बोला करता था कि 6 और 6 thread का CPU मतलो प्लीज अगर तुम्हारा budget afford करता है तो then 2600, Ryzen 5 2700 पुराने generation के जो की बहुत easily second hand market में मिल जाते हैं या फिर तुम्हें OLX वगरे पर deals में मिल जाएंगे Ryzen 7 1700 या 1800 इस टाइप के CPU से एक बार देखो एक बार deal सर्च करो ठीक है तुम्हारे अच्छी value provide करेंगे औ अगर तुम नया लेना चाहते हो तुम नया तो Ryzen 5 3600 डेलो अब Ryzen 5 3600 वो CPU है जो के आलू की तरह है ये किसी भी सब्जी में खुल जाता है मतलब किसी भी graphics card के साथ लग जाता है तुम जैसे आलू का कीमा बना सकते हो तुम आलू का पराठा बना सकते हो तुम आलू के पको 2070, 2070 Super, 2080, 2080 Super इनके साथ भी pair कर सकते हो करने को तुम वैसे 2080 Ti के साथ भी कर सकते हो बट उस पॉइंट पर मैं बोलूगा कि अगर तुम आप जैसे 2080 Ti खरीदने का है तुम 3600 क्यों लोगे तुम 3700X, 3800X जैस फिर Ryzen 9 या i9 इस टाइप के CPU के तरफ जाओगे तो Ryzen 5 3600 व 1660 Ti भी ले सकते हो, बट अगेन मैं 1660 Super क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि अगर मैं 1660 बोलूगा तो लोग बोलेंगे कि 1660 Super बोल देते ना, वो तो 2000 रुप ही जादा है, या 2500 रुप ही जादा है, फिर मैं बोलता 1660 Super तो कोछ लोग बोलेंगे 1660 Ti ले लो ना, वो थो थोड़ा साइज जादा है, तो इसलिए मैंने बीच में आके रुख गया मैं 1660 Super, अगर तुम्हारा बजर जादा है तो Ti ले लो, कम है तो 6060 ले लो, अगर और जादा है तो 2060 ले लो, ठीक है, 2060 आजकर वैसे भी कई-कई टाइम पे, तुम्हें अच्छे टील्स में मिल जाएगा, क चुरुआत तो 2K Gaming की 2060 या 2060 Super के साथ हो जाती है, लेकिन अगर तुम अच्छे 2K Gaming करना चाहते हो, मैं रिकमेंड करूँगा, AMD का 5700 XT या फिर 2070 Super, अब 2070 Super मैं इसलिए रिकमेंड कर रहा हूँ, क्योंकि 2070 Super के बाद मैं 2080, 2080 Super रिकमेंड नहीं करूँगा, क्योंकि 2070 Super, 2080 और 2080 Super, तीनो 1080 Ti के performance देते हैं, तीनो की performance में मुश्किल से 5-6 FPS का गिंचून के अंतर होगा, लेकिन price जब तुम इन 3 cards की देखोगे, तो तीनो की price में drastic change है, तो इससे अच्छा है कि तुम एक अच्छा card लो, एक better value for money card लो, अब तुमारा budget अगर effort कर रहा है, तुमारा budget XT एक ऐसा card जो बहुत सस्ते में आता है, और अच्छी खासी 2K gaming करा देगा, तो अगर तुम्हें 2K gaming करनी है, 3600 के साथ pair करो, तुम 2-3 साल के लिए बहुत अच्छे हो, क्योंकि 2-3 साल ज्याद है कि मैं guaranteeing दे सकता, अगर तुम 2080 Ti pair कर रहे हो 3600 के साथ, पता नहीं क्या सो तुम्हारा काम चाल जागा, क्योंकि higher resolution पे, यानि कि 4K जैसे resolution पे, तुम्हारा जो CPU होता है, वो कम लोड लेता है, तुम्हारा ग्राफिक कार्ट जादा लोड लेता है, मतलब कि तुम्हारा CPU नहीं है, GPU intensive काम हो जाता है, लेकिन अगर तुम 2080 Ti लगा कर 1080p पे खेल रहे हो तुमको 240Hz पे गेमिंग करना है, तुमें 240fps पे गेमिंग करना है, देन वहाँ पे तुम्हारा CPU जो हो dependent टाइटल जादा बन जाता है, तुम्हारा game जो हो CPU dependent बन जाता है, इसलिए अगर तुमेh 1080p 240Hz की गेमिंग करनी है, या 1080p higher refresh rate जो भी तुम्हें achieve करना है, वो अगर तु 5700XT या 2070 Super से नीचे का card लोगे Ryzen 7 के साथ अगर तुम Gaming PC बिल्ड कर रहे हो तो हाँ अगर तुमारी कोई और नीड है तो बात अलागे हो सकता है तुम कोई ऐसा काम कर रहे हो लाइक तुम Music Production या Audio में Audio Editing वगरा में कहीं पे हो यहाँ पे कि तुमें CPU पावर जादा चाहिए तो हो सकता है तुम Graphic Card उतना high-end ना लगाओ बट अगेन अगर तुमें एक Normal Gaming PC बिल्ड कर रहे हो Streaming PC बिल्ड कर रहे हो वहाँ पे मैं रेकमेंड रहे हो Ryzen 7 के साथ 5700XT, 2070, 2070 Super इस टाइप की card लगाओ अगर तुम्हारा budget जा रहा है Ryzen 9 का दर मुझे न लगता है कि मुझे तुम्हें सजेशन देनी के ज़रू होते है कि तुम्हें क्या GPU लगाना है तुम्हारा budget अलोड़ी तना है यह तुम of course 2080 Ti या at least 2080 Super Stripe के high-end cards की तरफ जाओ गो या फिर इसको लाइक करें दोस्तों बुच में share करें and subscribe करें धन्यारवाई टेक केर गाईज